तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ONLINE Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है यूपी टीईटी। साथ ही अगर बात की जाए नई शिक्षक भर्ती, इसके अलावा और भी तमाम लेटेस्ट अपडेट एक एक करके सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। जो भी थंबनेल के अंदर लिखा हुआ है उसके अनुसार अगर देखा जाए तो कई अलग-अलग जो अपडेट है वो आपको देखने के लिए मिलेगी, इसलिए वीडियो को पूरा देखें, साथ में अंत तक देखें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। जिन छात्रों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक और सटीक जानकारियाँ सबसे पहले मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों टेस्ट बुक का नाम तो आपने सुना होगा। टेस्ट बुक जैसा कि आप जानते हैं कि इनके mock test सबसे ज़्यादा अच्छे होते हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करें तो इनके mock test अवश्य लगाएं, जिससे कि आपके नंबर साथ में आपकी परफॉर्मेंस के अंदर आपको काफ़ी बदलाव देखने के लिए मिलेगा। साथ ही यहाँ पे गोल्डन सेल चल रही है। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि इनकी जो Testbook Pass होता है वो एक साल के लिए चार सौ रुपये में होता है, लेकिन टेस्ट बुक की तरफ से यहाँ पे टू एटी रुपीज़ के अंदर अट्ठारह महीने का जो Testbook Pass है वो आप सभी के लिए लेकर आ चुके हैं। आपको इस्तेमाल करना है ओ ए एस कोड, जिसके थ्रू आप सभी को मिलेगा सीधे एक सौ उन्नीस रुपये का डिस्काउंट। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, चाहे वो सी टेट हो, सुपर टेट हो या फिर आगामी समय के अंदर लेखपाल वैकेंसी या जो भी वैकेंसी आने वाली है RRB की या फिर अगर SSC की बात की जाए, सभी के लिए बिल्कुल वैलिड होगा। सिक्स मंथ की एक्स्ट्रा वैलिडिटी पाने के लिए सिर्फ दो सौ अस्सी रुपये में छब्बीस से लेकर तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस के बीच में परचेज करना बिल्कुल ना भूलें। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया है, अभी लिंक पे क्लिक करें और परचेज करें। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि जब भी किसी परीक्षा का पेपर आउट होता है तो उससे पहले कहीं ना कहीं जो सवाल खड़े किए जाते हैं वो परीक्षा एजेंसी के ऊपर या फिर जहां से पेपर छपवाया जाता है उसके ऊपर होते हैं। और कहीं ना कहीं सही मायनों में देखा जाए तो ये दो सबसे बड़ी जगह होती हैं जहां से पेपर आउट की आशंका नहीं, उम्मीदें लगी होती हैं कि ज़्यादातर यहीं से संभावना है, क्योंकि पेपर की पूरी जिम्मेदारी दो लोगों के पास होती है। पहली जिस प्रेस के माध्यम से पेपर को छापा गया, दूसरी उस परीक्षा संस्था की जिसकी तरफ से पेपर को करवाया गया। अगर हम बात करें यहाँ पे SSC वगैरह की परीक्षाओं को लेकर, उनके पेपर आउट कभी नहीं होते हैं। यूपी, यूपीएससी की परीक्षा का पेपर कभी आउट नहीं होता, लेकिन जब सवाल आता है PNP का तो इनके जो डीएलएड के पेपर है वो हर बार आउट हो जाते हैं। सेम यूपी टेट का पेपर एक दिन पहले आउट हुआ, उनहत्तर हज़ार। इसके अलावा ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती और भी तमाम ऐसी भर्तियां निकली जिनके पेपर एक दिन पहले या पहले वायरल हो गए, लेकिन शासन प्रशासन ने कोई कदम नहीं उठाया, जिसके चलते लगातार हर भर्ती में अब ये कहीं ना कहीं जो रस्म है वो बन चुकी है। सेम अगर बात की जाए तो यहाँ पे भी दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा एसटीएफ की तरफ से लगातार छापेमारी की जा रही है और ये मामला अभी समाप्त नहीं हो रहा है। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है कि टीईटी के पेपर लीक को लेकर दो और नई गिरफ्तारियां देखने के लिए मिली हैं।
सात को यहाँ से हिरासत में लिया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा कि चार चार लाख रुपए में बेचे गए पेपर। चार लाख तो कुछ भी नहीं है, एक मेहनत करने वाले अभ्यर्थी जो काफ़ी लंबे समय से दो दो तीन तीन साल तक यूपी टीईटी की परीक्षा की तैयारी करते हैं, जब उसको ये पता चलेगा कि दस हज़ार रुपये पेपर को बेच दिया गया, मैं आगे आप सभी को दिखाने वाला हूँ। उसी को लेकर नीचे देखने के लिए मिलेगा शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी पेपर लीक हो जाने को लेकर एसटीएफ ने दो और आरोपियों को यहाँ से गिरफ्तार कर लिया, जो कि यहाँ से देखने के लिए मिलते हैं अलीगढ़ से। उसी को लेकर नीचे और भी तमाम जानकारियाँ देखने के लिए मिलेंगी कि एसटीएफ की तरफ से इन शहरों के अंदर लगातार कहीं ना कहीं छापेमारी की जा रही है, जिससे कि और भी अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया जाए। नीचे लिखा है कि उनतीस और लोगों को यहाँ से गिरफ्तार करते हुए उनके पास में फ़ोन और इसके अलावा दस्तावेज यहाँ से बरामद हुए हैं। साथ ही अगर बात की जाए यहाँ से आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि अभ्यर्थी के मोबाइल में मिला सॉल्व हुआ पेपर। ये बहुत निंदनीय मामला देखने के लिए मिला है कि किसी भी अभ्यर्थी के पास में सॉल्व पेपर यहाँ मिलता जा रहा है, लगातार कहीं ना कहीं यहाँ पर कांड किए जा रहे हैं। जैसा कि आपको देखने के लिए मिलेगा प्रयागराज का ये मामला है, कोराब के शातिर कतइयों ने यहाँ पे आप सभी के सामने नौकरी को लेकर भी जानकारी देखने के लिए मिल रही है। टीईटी पेपर लीक के मामले को लेकर यहाँ लिखा हुआ है कि अठारह लोगों को जेल भेजा जा चुका है, सोलह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। अन्य अगर बात की लखनऊ एसटीएफ की मदद से सोमवार को धूमनगंज पुलिस ने पकड़ा और कहीं ना कहीं उस अभ्यर्थी के पास में सॉल्व हुआ जो पेपर मिल चुका है। जानकारी ये देखने के लिए मिल रही है कि दो मोबाइल उनके पास मिले, इसके अलावा चेकबुक मिली है, बीस अंकपत्र भी उनके पास मिले हैं, छः प्रमाण पत्र और चार आधार कार्ड भी उनके पास थे। अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पूरा का पूरा कहीं ना कहीं आप सभी का जो पासपोर्ट है लेकर के बैठा हुआ था, उसी को लेकर नीचे आप सभी के सामने जानकारी आती है आपकी प्रेस एजेंसी के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि जब सरकार के माध्यम से जो प्रेस एजेंसियां होती हैं उनके पास अगर पेपर को छपवाया जाए तो समस्याएं कम होगी। आपने देखा होगा कि जब पैसे छपते हैं तो वो भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं और वो कभी लीक नहीं होते। अगर सरकार सही मायनों में चाहे तो इस मुद्दे को लेकर भी यहाँ से कहीं ना कहीं संज्ञान में ले और जो भी पेपर है वो सरकारी तंत्र के अंदर आने चाहिए। हालांकि वहाँ से लीक होने की संभावनाएँ कम होंगी, प्राइवेट्स के अंदर ज़्यादा देखने के लिए मिलती है। उसकी वजह ये है कि कोई भी ऐरा गैरा नत्थू गैरा आकर के पेपर को लीक कर देता है कुछ पैसों के लिए, लेकिन जो ऐसे में अभ्यर्थी होते हैं काफ़ी लंबे समय से मेहनत कर रहे होते हैं, उनकी यहाँ से मेहनत पर पानी फिर जाता है। उसी को लेकर देखने के लिए मिलेगा सरकारी प्रेस है, फिर भी इसके बावजूद हम लोग प्राइवेट के हाथों में पेपर को छपवाया जाता है, जिसके कारण बड़ी-बड़ी परीक्षाओं के जो पेपर हैं वो आउट हो जाते हैं। उसी को लेकर यहाँ पे देखने के लिए मिलता है कि गवर्नमेंट की प्रेस के अंदर संसाधन कम है, उसके अंदर संसाधन बढ़ाए भी जा सकते हैं जितना पैसा प्राइवेट को पैसे देकर छपवाने में लगाते हैं। उसी को लेकर आप सभी के सामने लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट की प्रेस के अंदर संसाधनों की काफ़ी कमी है, अगर ये कमी पूरी नहीं हुई तो इसी प्रकार पेपर आउट होते रहेंगे, सरकार हाथ पे हाथ रख के बैठी रहेगी। नीचे देखने के लिए मिलेगा पेपर लीक के कारण शिक्षक पात्रता परीक्षा निरस्त कर दी गई है, अभी तक इसके मास्टरमाइंड की गिरफ्तारी नहीं हुई है, इसके पीछे कौन है, कहाँ से ये कहीं ना कहीं पेपर आउट हुआ है, इसको लेकर बहुत सारी जांच की जा रही है। अफसरों की माने तो इस मामले को लेकर पेपर छापने वाली जो जिम्मेदारी दी गई थी उसके माध्यम से अभ्यर्थियों को कहीं ना कहीं धोखा दिया गया है। उसी के क्रम में नीचे जानकारी और देखने के लिए मिल जाएगी कि एल डी शिक्षक भर्ती के अंदर भी प्रेस एजेंसी की तरफ से यहाँ पेपर को आउट कर दिया गया था, उसको लेकर सवाल खड़े किए गए थे। अब यूपी टीईटी 2021 परीक्षा के अंदर भी इसको लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। उसी के क्रम में अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट की तरफ, क्योंकि सिर्फ प्रेस एजेंसी को लेकर सवाल खड़े नहीं हो रहे हैं, सवाल तो यहाँ पे खड़े होते हुए दिखाई दे रहे हैं परीक्षा नियामक प्राधिकारी को लेकर भी, पीएनपी को लेकर भी बहुत सारे सवाल देखने के लिए मिल रहे हैं। जैसा कि आपको देखने के लिए मिलेगा कि टीईटी का पर्चा लीक के मामले में पीएनपी फंसती हुई दिखाई दे रही है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी भले ही कितने भी यहाँ पर दावे कर लें, लेकिन परीक्षा नियामक प्राधिकारी भी कहीं ना कहीं शक के घेरे में खड़ी हो गई है, क्योंकि जब भी पीएनपी की तरफ से पेपर लीक होता है। अच्छा, एक बात और मैं आपको बता दूं कि हाल ही में जब पीएनपी की टीजीटी की परीक्षा हुई थी, उस समय पे पीएनपी का एक कर्मचारी पकड़ा गया था एसटीएफ की तरफ से, ये कहते हुए कि पेपर लीक इन्होंने किया, इस मामले को लेकर उसको गिरफ्तारी भी की गई थी। तो ऐसे में कहीं ना कहीं परीक्षा नियामक प्राधिकारी भी शक के घेरे में आ चुकी है। प्रेस एजेंसी के साथ साथ यहाँ पे कहीं ना कहीं अब पीएनपी के ऊपर भी एसटीएफ का शक जाता हुआ दिखाई दे रहा है। टीईटी पेपर लीक मामले को लेकर जांच कर रही है एसटीएफ की तरफ से। अगर बात की जाए मुख्य गुनाहगारों को पहचानने का प्रयास किया जा रहा है, फिलहाल वह कड़ियों से कड़ियां जोड़ती हुई दिखाई दे रही है। अगर बात की जाए अठारह लोगों को अलग अलग स्थानों से पूछताछ की जा रही है। माना जा रहा है कि वह जल्दी बड़ा खुलासा करेंगी। अब तक मिली जानकारी के अनुसार जांच फिलहाल परीक्षा नियामक अधिकारी और परीक्षा कराने वाली संस्था के इर्द गिर्द चलती हुई दिखाई दे रही है। एसटीएफ ने परीक्षा नियामक अधिकारी कार्यालय में उन कर्मियों से पूछताछ की है और साथ में उनको बुलाया गया। सीधा संबंध पर्चा लीक के तैयार करने को लेकर जानकारी मांगी जा रही है और साथ ही प्रिंटिंग एजेंसी से भी कहीं ना कहीं नाम नोटिस भेजकर जानकारी मांगी गई, लखनऊ बुलाया गया है। ऐसे में अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो प्रिंटिंग प्रेस वाली एजेंसी है, उसके अलावा जो परीक्षा एजेंसी है, परीक्षा संस्था है, इनकी तरफ से ही कहीं ना कहीं मिली भगत पेपर को आउट तो नहीं कर दिया गया। फिलहाल एसटीएफ की तरफ से जांच की जा रही है और पीएनपी के जो पेपर हैं हर बार आउट होते हैं, इसके ऊपर जांच होनी भी चाहिए या फिर पीएनपी को बंद कर देना चाहिए, किसी और संस्था से पेपर होने चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। उसी को लेकर यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि दस दस हज़ार में बेच दी गई लाखों रुपए की मेहनत। काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी दो दो तीन तीन साल तक मेहनत करते हैं और यहाँ पर दस हज़ार रुपये में चूरन चटनी की तरह बेच दिया गया टीईटी का पेपर। टीईटी लीक मामले को लेकर गिरफ्तारी लगातार जारी है। मुंशी पुलिया चौराहे के पास अगर बात की जाए, दस दस हज़ार रुपये में नौ लोगों को प्रश्न पत्र बेचे गए हैं। उसी को लेकर नीचे देखने के लिए मिलेगा एसटीएफ ने चारों आरोपियों के पास में छः छः पन्ने के सेट यहाँ मिले हैं, साथ में फोटोकॉपी मिली है, इसके अलावा पैंतीस हज़ार रुपये भी मिले हैं। अंदाज़ा लगाया जा सकता है कितना सस्ता कर दिया गया छात्रों का भविष्य। इसी को लेकर यहाँ पे एसटीएफ की तरफ से फिलहाल तो इनको गिरफ्तार कर लिया गया है। अगर किसी बढ़िया कोचिंग में जाकर अभ्यर्थी कोचिंग भी करेगा तीन से चार महीने, तब जाकर के उसको दस हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे और यहाँ पे रातों रात दस हज़ार के अंदर पेपर मिल जाते हैं। तो अभ्यर्थी कोचिंग करें कि पेपर खरीदें, कहीं ना कहीं सिस्टम को इस मुद्दे को लेकर फैसला लेना चाहिए, नहीं तो जो मेहनत करने वाले अभ्यर्थी हैं उनको भी अपनी मेहनत पर सवाल खड़े करने पड़ेंगे। आगे क्या होगा उसका अंदाज़ा आप लोग लगा सकते हैं। तो यहाँ पर अगर बात की जाए यूपी टीईटी की परीक्षा की तारीखों को लेकर, जैसा कि दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा टीईटी के अंदर एक और सॉल्वर गैंग का भांडाफोड़ किया गया है। यहाँ पे आप सभी के सामने जानकारी देखने के लिए मिली, शिक्षक पात्रता परीक्षा को लेकर एक और सॉल्वर गैंग को पकड़ा गया है।
जिसकी लगातार यहाँ पे दबिश की जा रही है। इसी के क्रम में नई परीक्षा की तारीख को लेकर भी जानकारी आप सभी के सामने देखने के लिए मिलती है कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीईटी की नई तारीखों को लेकर जल्द तय की जाएंगी। सोमवार को दिन भर कहने की परीक्षा की तारीखों को लेकर काफ़ी मशक्कत चलती हुई दिखाई दी। डॉक्टर अगर बात करें, सॉरी माफ़ कीजिए, शिक्षा मंत्री सतीश चंद्र द्विवेदी जी की तरफ से यहाँ बताया गया कि 26 नवंबर को टीईटी परीक्षा कराए जाने को लेकर प्रस्तावित की गई थी। उन्होंने यहाँ पे अधिकारियों से परीक्षा को लेकर निर्देश दिए थे। साथ ही 26 दिसंबर को कोई अन्य भर्ती पात्रता परीक्षा होने की वजह से अभी तक यहाँ परीक्षा को लेकर कोई प्रस्तावित नहीं है। तो ऐसे में अगर बात की जाए आपकी परीक्षा की तारीखों को लेकर जल्द तय की जाएंगी, लेकिन अभी तक किसी तारीख को लेकर मोहर नहीं लगी है। तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि सचिव परीक्षा नियामक अधिकारी साथ में शासन की बैठक जारी है, जिसके अंदर परीक्षा की तारीखों को लेकर मंथन किया जा रहा है कि आखिर इस परीक्षा को कब करवाया जाए। सचिव को यह तलब किया गया, जैसा कि नीचे देखने के लिए मिलेगा। टीईटी की जिम्मेदारी उठाने वाली संस्था परीक्षा नियामक अधिकारी सचिव संजय कुमार उपाध्याय को लखनऊ तलब किया गया है। सोमवार को वह राजधानी में आकर मौजूद है और साथ ही पेपर लीक हो जाने की वजह से नई परीक्षा की तारीखों को लेकर लगातार जो मंथन है वो जारी है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए पचहत्तर हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, जैसा कि आप जानते हैं कि लगातार काफ़ी लंबे समय से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर अभ्यर्थी काफ़ी धरना प्रदर्शन कर रहे थे। छात्रों की मांग थी कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो यहाँ पे आचार संहिता से पहले जारी कर दिया जाए, लेकिन अब टीईटी परीक्षा रद्द हो जाने की वजह से छात्रों की जो उम्मीदें पूरे तरीके समाप्त हो रही हैं। अब ऐसे में छात्रों का मानना है कि यूपी टीईटी की साथ ही नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन भी जारी होना चाहिए, जिससे कि जो अभ्यर्थी काफ़ी लंबे समय से नई शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे थे उनकी मांग भी पूरी हो जाएगी और साथ में कहीं ना कहीं जो आचार संहिता लगने वाली है उससे छात्रों को डर भी नहीं होगा। छात्रों की तरफ से आने वाले लखनऊ के अंदर एक बड़े धरना प्रदर्शन का आयोजन किया जाएगा, जिसकी जानकारी आकर मैंने आपको देर शाम के वीडियो के माध्यम से भी दी थी। कई बीटीसी डीएलएड छात्रों की तरफ से आगामी समय के अंदर लखनऊ में एक धरना प्रदर्शन का आयोजन किया जाएगा। छात्रों का कहना है कि अब हमारे पास बिल्कुल ही समय नहीं बचा है, आगामी समय के अंदर चुनाव है और चुनाव के बीच में अगर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती फंस गई तो हमें एक डेढ़ साल इंतजार करना होगा। अब ये सही समय आ चुका है कि टीईटी और सीटेट को छोड़कर सरकार से कहीं ना कहीं मुद्दे की बात की जाए जो कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की हो और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आचार संहिता से पहले जारी किया जाए। सरकार के पास जो डाटा पहले से है, इक्यावन हज़ार को लेकर सुप्रीम कोर्ट में हल्फनामा लगाया गया था। इसके अलावा और भी हज़ारों की संख्या में जो प्रदेश के अंदर पद खाली हैं उन सभी पदों को जोड़कर लगभग पचहत्तर हज़ार के समथिंग अगर सरकार प्राथमिक शिक्षक भर्ती के विज्ञापन जारी कर दे, भले ही यहाँ से अभ्यर्थियों से आवेदन ले लिए जाएं, जब टीईटी का परिणाम जारी हो उन सभी छात्रों को आवेदन ले लिए जाएं और परीक्षा चुनाव के आसपास हो भी जाएगी तब भी फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन महत्वपूर्ण ये है कि आचार संहिता से पहले नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाए। इन्हीं तमाम मांगों को लेकर जल्द लखनऊ के अंदर एक बड़ी तारीख का ऐलान किया जाएगा। बस आप सभी को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना है, क्योंकि अपना हक आप सभी को मांगना होगा। सरकार ने टीईटी परीक्षा रद्द करके कहीं ना कहीं आप लोगों की उम्मीदों को तोड़ा है।
अब नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की उम्मीद खत्म नहीं होनी चाहिए। लगातार online Adda for study channel आप सभी के साथ खड़ा हुआ है। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट को लेकर, जो कि देखने के लिए मिलती है कि अध्यापकों खाली पदों को भरने में तेजी दिखाएं, ऐसा कहना यूजीसी की तरफ से जानकारी देखने के लिए मिलती है। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि उच्च शिक्षा की गुणवत्ता को बेहतर बनाने के लिए सरकार ने देश भर के सभी उच्च शिक्षण संस्थानों को शिक्षकों के खाली पदों को भरने के लिए एक बड़ी मुहिम शुरू कर दी। इसकी शुरुआत केंद्रीय विश्वविद्यालय से की गई है, जिसे अब आगे बढ़ाते हुए देश भर के सभी विश्वविद्यालयों तक ले जाया जाएगा, जैसा कि नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा। यूजीसी ने कहा है कि सभी के सभी जो खाली शिक्षकों के पद हैं उनको भरा जाए और इनको भरते हुए जल्दी से जल्दी यहाँ से कहीं ना कहीं जो कार्य समाप्त कर लिए जाएँ। ऐसा ही कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश के प्राथमिक और जूनियर के अंदर पद खाली हैं, लेकिन भरने के मामले पे हमेशा तारीख पर तारीख देखने के लिए मिल रही है। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।